ये देखो मैं आज क्या बना रही हूँ। मुझे तो समझ ही में नहीं आ रहा था कि मैं क्या बनाऊँ, कैसे बनाऊँ, इनको मीठा चाहिए। बट मेरा दिमाग काम किया। घर की औरतों का तो दिमाग बहुत तेज़ काम करता है। मेरे यहाँ बचा हुआ दूध था, फुल क्रीमी, और नारियल भी घिस के रखी थी मैं, पानी वाला मतलब गीला, कच्चा नारियल। मैं घिस के रखी थी और रखी थी तो चटनी के लिए, बट मिठाई बनानी थी तो मैं इसी में यूज़ कर ली। मुझे ख़रीदना भी नहीं पड़ा, दोनों का पैसा बचा ना। मैं यहाँ दूध को वो इतना गर्म करना है, इतना उबालना है कि वो आधा हो जाए। ये देखिए, ये आधा हो गया है। और ये नारियल एक कटोरी मतलब फुल कटोरी से थोड़ा कम है। जब आधा दूध हो जाएगा तो हम ये पूरी नारियल को उसमें मिला लेंगे और इसे भी खूब हमें उबालना है। इतना उबालना है ना कि ये गाढ़ी हो जाए एकदम, दानेदार रबड़ी। और ख़ास करके एक चीज़ ध्यान में रखिएगा, जब हम शुद्ध रबड़ी खाते हैं ना तो उसमें विनेगर या नमक या खट्टा चीज़ नहीं डालते हैं हम लोग। तो वैसे ही यही प्रोसेस हम यहाँ भी करेंगे कि हम इसमें खट्टा चीज़ नहीं डालेंगे। एक्चुअली खट्टा चीज़ डालने से कम दूध में जल्दी दानेदार हो जाती हैं, बट ये दूध मलाई वाला आप जो ज़्यादा पकाएँगे ना, वो उतना ही स्वाद, सौंधापन और उसकी स्वाद मतलब उससे दूसरी ही रहेगी, अच्छी वाली स्वाद रहेगी <laughs> मतलब सौंधी। घर की जो लगती है ना मलाई वाली मिठाई एकदम से स्वादिष्ट, घी वगैरह साथ उसके अंदर, मतलब कहने का, वर्णन करने का कोई बात ही नहीं है। आप खुद बनाइएगा ये, बहुत ही आसान है, बहुत ही। मैं तो बहुत जल्दी में थी क्योंकि सुबह सुबह इनको खाने के साथ ही ये चाहिए था मिठाई, और सुबह साढ़े नौ बजे तक जाना है तो भाई दिक्कत तो होती है ना, हाथ तो बहुत बिजी रहता है। इनका नाश्ता और खाना एक ही साथ होता है। मैं इसमें हाफ़ कटोरी, जिस कटोरी से नारियल ली थी उसी कटोरी से हाफ़ कटोरी मैंने चीनी लिया है। एक्चुअली मेरे हस्बैंड लाइट मीठा पसंद करते हैं, बट मेरा शर्त था कि मैं बनाऊंगी तो मीठा ही बनाऊंगी, लाइट मीठा नहीं बनाऊंगी। ये मेरे घर में बचा हुआ एवरीडे का दूध है, जो दूध ना रहे कभी किसी दिन राय जी मेरे दूध नहीं देते हैं तो पैकेट वाला दूध बच्चों के लिए हो जाता है पीने के लिए, और ये मेरे गेस्ट जो आते हैं ना उनके लिए चाय बनाने के लिए हो जाता है। मतलब थोड़ा <laughs> कंजूसी करनी पड़ती है। तो वो दूध था, दूध का पैकेट, तो मेरा वो यूज़ में आ गया, मुझे कुछ ख़रीदना नहीं पड़ा है। ये देखिए बहुत क्रीमी हो रहा है और ये गाढ़ापन भी इसका बढ़ते जा रहा है। चारों तरफ दूध सट रही है ना, तो जितनी सटती जाएगी किनारे किनारे से हम एक में करते जाएंगे इसको। और चम्मच हटाना ही नहीं है क्योंकि चम्मच हटाएँ और नीचे से दूध जलेगा। और जब ये बबल देखिए इसका बबल निकल रहा है ना, फट फट मार रहा है, मुझे बर्तन रखना ही पड़ा। क्योंकि वो दूध का जो बबल उठता है ना, कभी स्किन पे पड़ा, एकदम से बहुत तेज़ जलता है, बहुत लहर मारता है। तो मैं ढक ढक के चला रही हूँ और एक तरफ़ मेरे को खाना भी देखना पड़ रहा है, इसलिए थोड़ा सा हल्का मेरा ये जलने के जैसा भी हो गया है। शूट में थोड़ा दिक्कत हो गई है मेरे, इसलिए पिक्चर क्लियर नहीं था।
अब ठीक है।
अब ये देखिए, दानेदार हो रहा है ना? जितना दानेदार होगा ना, उतना ही और थोड़ा सा और इसमें कसर है, और भी इसे थोड़ी पकानी है। हाँ सही। देखिए, ये चीनी जो डाले थे ना, उसका हल्का पानी से आया हुआ है। हाँ लिक्विड। अब इसे जितना हम पका लेंगे ना, उतना ही अच्छा दानेदार हो जाएगा। अब बंद कर कर के मुझे चलाना पड़ रहा है, ये देखिए, हल्का सा लग गया है ना, क्योंकि दो दो जगह मैं काम कर रही हूँ, दोनों हाथ मेरे बिज़ी हैं तो ज़ाहिर सी बात है, कुछ ना कुछ तो होगा ही। ऐसे आप लोग मत करिएगा, क्योंकि मैं थोड़ी सी मैं बिज़ी थी और एक साथ दो काम तो नहीं चलते हैं। आप एक साथ एक ही काम करिएगा, नहीं तो मिठाई है और दूध ऐसी चीज़ है ना कि बहुत जल्दी पकड़ता है। मेरा नॉन स्टिक कढ़ाई भी ख़राब हो गया है बट कोई बात नहीं। <laughs> बनाना है, मेरी लोहे वाली कढ़ाई तो बिजी थी, सब्ज़ी बन रही थी। और ये देखिए हल्का हल्का सूख सा गया ना। थोड़ा थोड़ा कसर बाकी है बस। अब ये एक बार में और सूख जाएगा। लगभग मेरा मिठाई बन ही चुका है, बस हल्का सा और कसर है। इसको हम और भूंज लेंगे थोड़ा। जब भूज लेंगे तो दानेदार एकदम बन के दानेदार आ जाएगा सामने, उसकी गुलठी जैसी पड़ जाएगी और बहुत ही अच्छा फ्लेवर और टेस्ट इसका आ जाएगा। अब इसमें हम जो चीज़ भी हमें डालना था हम लगभग डाल दिए। आप जो भी केसर वगैरह डालना चाहते हैं आप डाल सकते हैं, बट मेरे पास है नहीं तो मैं नहीं भी डालूँगी। और बस ये स्मूथली हो रहा है, पक गया है। ये ठंडा होगा ना तो गाढ़ा हो जाएगा, बट मेरे पास समय नहीं है इसको ठंडा करने के लिए और गाढ़ा बनाने के लिए, तो मैं इसी में और थोड़ा सा भूज दूँगी इसको, जो जल्दी फटाफट हो जाए, क्योंकि जिसके लिए मैं बना रही हूँ और वही ना खाए तो मेहनत सारी बेकार हो जाएँगी मेरी। लास्ट में आप इसमें इलायची, ड्राई फ्रूट्स, मैं ड्राई फ्रूट्स वगैरह काटी नहीं, जल्दी था तो मैं कूट दी हूँ। आप भी जैसे डाल दीजिएगा कूट के ही अगर जल्दी हो तो।
देखिए मैंने उसको सब फिर से भूज दे रही हूँ ना, एक में मिल जाएगा। मैं पहले ही डाल देती और आप जब भी डालें, लास्ट में डालें या पहले पहले डालेंगे तो आपका भी मतलब दूध में ही मिला रहेगा स्वाद, एकदम रबड़ी के जैसा रहेगा, हो जाएगा ड्राई फ्रूट्स। और लास्ट में भी डालेंगे तो क्रंची फ्लेवर, ड्राई फ्रूट्स तो किसी भी तरह से भी आप डालिए तो उसका फ्लेवर तो बहुत ही अच्छा रहता है। देखिए ये सब मिल गए हैं। अब मैं गिरीस कर ली हूँ, घी लगा ली हूँ प्लेट में। मैं सब इसमें खाली कर देती हूँ और खाली करके मैं थोड़ा सा इसको फ्रिज में रखूँगी। आप फ्रिज में रख देना, मेरे पास अभी समय नहीं है, मैं फट से इसको सेट करके इनको दूँगी, उसके बाद से फ्रिज में रखूँगी। फ्रेंड्स देखिए ये बन गया ना, देखिए दाना दाना दिख रहा है ना। <laughs> ये ऐसे ही दाना दाना एकदम बहुत अच्छा रबड़ी के जैसा हो जाएगा खोआ। आप ये बनाएंगे ना एकदम आपको ये नहीं लगेगा कि आप खोआ नहीं बनाए, खोआ की मिठाई जो मिल्क केक है ना, बहुत ही tasty लगता है। और घर का शुद्ध बना लो। ये आधा के जी के लगभग मेरा बन के तैयार हुआ है। बाज़ार में आपका पाँच सौ छः सौ रुपया होगा, तो भाई आप समझ जाएं, अंदाज़ लगा ही लेंगे कि कितना का बचत हुआ। ये देखिए मैं तो उसको सेट काट के देखिए दो पीस यहाँ से खाली है ना, <laughs> वो निकाल करके उनको खाने में मैंने दिया था, जो खाया उन्होंने, बहुत ही tasty था। अब ये मैं आपको दिखा रही हूँ फ्रेंड्स, ये देखिए कितना मोटा लेयर का बर्फ़ी हुआ है। <laughs> Thank you.